Hello student, welcome to our channel Mohsin Explain GSEB Made Easy. Now in this video we are going to discuss the question answer of chapter 10 Organs of the Government. Now the question is, efficient and experienced civil servant serve as the backbone of the government. अब यहाँ पे हमारे जो भी पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिटिकल्स हैं, ठीक है, जैसा भी जाना, जो हमारे देश के सिविल सर्वेंट्स हैं जितने भी, वो एक तरीके से देखा जाए हमारे सरकार की एक रीढ़ की हड्डी है। यानी अगर एफिशिएंट और तजुर्बेकार सिविल सर्वेंट ना हो तो हमारी सरकार जो है वो कह सकते हैं एक पैरालाइज, लंगड़ी सरकार होगी, यानी पैरालाइज, हैंडीकैप्ड। तो किस तरीके से the council of minister headed by the prime minister is the temporary executive, where the civil servant are the permanent. अब हमारे यहाँ पर के जितने भी जो यहाँ तक कि प्रधानमंत्री और जो हमारे उनके जो टीम है ये कुछ समय के लिए है, पांच साल, वापस से आ गए दस साल, लेकिन जो हमारे सिविल सर्वेंट है एडमिनिस्ट्रेटिव एग्जीक्यूटिव वो परमानेंट है लंबे समय के लिए, पच्चीस साल, तीस साल, चालीस साल, जितनी उनके रिटायरमेंट तक। The second, the civil servant who work as a secretary of the different department of the government have entered into the civil services on their merit and have risen to the high post due to their expertise and experience. अब यहाँ पे जितने भी जो सिविल सर्वेंट हैं या सेक्रेटरी अलग-अलग विभाग के जो सरकार के लिए काम कर रहे हैं, वो सिविल सर्विसेज में अपने मेरिट, अपने दम पर आए हैं और जो आज वो इस पोस्ट को जो हासिल किया है वो अपने तजुर्बे और अपनी मेहनत की एक्सपर्टीज, अपनी काबिलियत के दम पे हासिल किया है। The ministers are political nominee and may not possess knowledge and experience to take decision on policy policy matter. अब यहाँ पे जो जितने मिनिस्टर्स होते हैं ये तो खैर लोग इनको चुनकर लाते हैं और इनके पास इतनी जानकारी भी नहीं होती है कि कौन सा काम हमें किस तरह से करना है और कौन सी पॉलिसी को हमें किस तरह से लागू करना है। लेकिन जो हमें, जो हमारे सिविल सर्वेंट्स होते हैं, they heavily rely on the advice provided by the civil servant. और यहाँ पे जो मिनिस्टर होते हैं उनको सिविल सर्वेंट के ऊपर डिपेंडेंट रहना पड़ता है, क्योंकि यहाँ पर जितने भी जो मिनिस्टर्स होते हैं वो सिविल सर्वेंट की सजेशन और एडवाइस पे ही काम करते हैं और आगे चलते हैं। Now the civil servant serve the government until they reach the age of retirement. अब यहाँ पे हमारे जितने भी जो सिविल सर्वेंट है वो जब तक काम करते हैं जब तक उनके रिटायरमेंट की उम्र ना आ जाए। Thereby they provide stability and continuity to the government. इस तरीके से देखा जाए ये जो सिविल सर्वेंट है ये राज्य और केंद्र सरकार को एक तरीके से संभालते हैं और उनके कामकाज जो का कामकाज होते हैं उनको कंटिन्यू रखते हैं, क्योंकि सरकार बदलती है, उनकी जो पॉलिसी है, उनके जो प्रोजेक्ट्स हैं वो नहीं बदलते हैं। Thus, the efficient and experienced civil servant serve as the backbone of the government. इस तरीके से देखा जाए जो एफिशिएंट और तजुर्बेकार जो सिविल सर्वेंट है वो एक तरीके से हमारे देश की सरकार की रीढ़ की हड्डी है। So in this way this question ends over here. Thank you very much.